हाई गाईज, वेलकम टू करंट अफेर्स फंडा, आपको मालूम होगा कि अगस्त महीने से हमारी डेली करंट अफेर्स सीरीज हुई है, जिसमें हम डेली करंट अफेर्स के साथ वीकली और मंतली करंट अफेर्स वीडियो भी आप सभी को प्रोवाइट कराते आ रहे हैं, प्रिविजन के तोर पर मेरे साथ-साथ अपने आंसर्स कमेंट करते रहें इस से आपको मालूम हो जाएगा कि आपने कितना कवर किया है और कितना इस वीडियो से आपका कवर होने वाला है मैं हूँ आपके साथ अभी शेख शर्मा चलिये करते हैं शुरुवात इस वीडियो सेशन की The Supreme Court recently upheld the rights of Trevancore ex-royal family in managing the affairs of which Kerala temple The correct answer is option 4 Supreme Court ने हाल ही में Kerala के Padwanap Swami मंदिर के परबंदन मामलों में Trevancore पूर्व साही परिवार के अधिकारों को बरकरार रखा है Friends, Padwanap Swami मंदिर Kerala की राजधानी तुरुवनन्त पुरम में इस्तित है Kerala की अगर बात करें तो यहां के CM है Pinarai Vision मुहमद आरिफ खान केरल के कवर्णर है Friends, अगर Steady जीगे की हम बात करें तो Great Horn Bill ये Kerala और अरुनाचल परदेश दोनों राज्यों की State Bird है अगर Kerala से जुड़े और Current Affairs की बात करें तो National Statistical Office यानी NSO के सरवे के मताबिक Kerala इंडिया का Most Literate State है with 96.2% Literacy Rate और आंदर परदेश इस लिष्ट में सबसे नीचे है बारत में Most Welcoming Places की लिष्ट में भी Kerala No.1 पर आया है Kerala ने हाल ही में First Marine Ambulance भी लॉंच की जिसका नाम है परतिक्षा इसे कोचिंट से प्यार्ड लिमिटेड द्वारा बनाया गया है Next Question Which State Government has decided to launch Rocco-Tocco Campaign for those who do not wear masks The correct answer is Option 4 Madhya Pradesh राज्य सरकार ने मास्क नहीं पहनने वालों के लिए रोको-Tocco अभियान शुरू करने का फैसला किया है Madhya Pradesh के CM है शिवराज सिंग चोहान यहां की गवर्णर है आनंदी बेन पटेल और Madhya Pradesh ही कैपिटल है भोपाल Friends, Madhya Pradesh जिन राज्यों से अपना लेंड बॉर्टर शेर करता है में इस प्रकार है उत्तरप्रदेश, 36 गड़, महाराष्ट, गुजराथ, एंड राजस्थान Next Question Which country launched a spy satellite called OFX-16 The correct answer is option 1 देखे, इसराइल ने अपनी एक जासोस उपग्रे लॉंच किया है जिसका नाम है OFX-16 और इसराइल के प्रेजिडेंट है रियोविन रिवलिन यहां के PM है Benjamin Nathan Yahoo और इसराइल की capital है Jerusalem Friends, अगर इसराइल से जुर्वे current affairs की बात करें तो UAE इसराइल से diplomatic relations बनाने वाला तीसरा अरब country बन गया है और जो सुरू के starting के दो हैं वो है Egypt और Jordan तो इनके बाद UAE अब तीसरी ऐसी country बनी है जिसने इसराइल के साथ अपने diplomatic relations नर्मलाइज किये हैं और UAE को follow किया है बहरीन ने तो इन दोनों countries ने हाल ही में UAE के साथ अपने relations नर्मलाइज किये हैं Next question Which city will host the fourth Kelo India Youth Games in 2021 The correct answer is option D 2021 में Kelo India Youth Games की मेजवानी हरियाना राज जगया पंचकुला शहर करेगा Friends Third Kelo India Youth Games 2020 इस साल जन्वरी में असमराज के गोहाटी सहर में समपन हुए First Kelo India Games 2018 में New Delhi में खेले गए और First Kelo India University Games 2020 उडिसा के कटक सहर में हुए ये टेली है 2020 Kelo India Youth Games की जिसे टोप किया है माराष्ट ने फिर हर्याना और थर्ड नंबर पर है डेली ये टेली है First Kelo India University Games 2020 की जिसे टोप किया है पंचाब यूनिवरस्टी ने Next question Which country's new Supreme Court building was recently inaugurated by the Indian Prime Minister Narendra Modi The correct answer is option 3 हाल ही में भारतिय PM Narendra Modi ने मौरिशस देश के नए Supreme Court भवन का उधगाटन किया है मौरिशस की कैपिटल है Port Louis यहाँ के Prime Minister है परविंद जुगनात और यहाँ के President है पित्रिविरास सिंग रूपन मौरिशस की करंसी की बात करें तो करंसी हैं मौरिशियन रूपी Friends हाल ही में मौरिशस वाकाशियो डिजास्टर की वज़े से सुर्कियों में रहा MV वाकाशियो जो की एक Japanese bulk carrier है इसमें से oil leakage होने की घटना मौरिशस के एक cost पर सामने आई Next question Which international organization has approved UST 3 million grant to India to fight COVID-19 pandemic? The correct answer is option 2 Asian Development Bank ने COVID-19 महामारी से बचने के लिए या लड़ने के लिए भारत को UST 3 million अनुदान सुखरित किया है यानि 22 करोड रूपे अगर इन सभी organization के headquarters की बात करें तो World Bank का headquarters है Washington DC in United States Asian Development Bank का headquarters है Manila in Philippines या फिर Mandalayong में New Development Bank जिसे Bricks Bank भी कहते हैं इसका headquarters है Shanghai in China Asian Infrastructure Investment Bank यानि AIIB इसका headquarters है Beijing in China Next question India celebrates National Doctors Day on July 1st each year in honor of the birth and death anniversary of Dr. Bidhan Chandraroy He was the second chief minister of which state The correct answer is option 2 Dr. Bidhan Chandraroy के जन्म और पुन्यतिती के उपलक्स में भारत परतियक वर्स एक जुलाई को राष्टे चिकितसक दिवस मनाता है Friends ये West Bengal के दूसरे मुख्य मंत्री थे और इस बार Dr. State 2020 का जो थीम रहा है वो है Less in the mortality of COVID-19 Next question What amount has been sanctioned under Agriculture Infrastructure Fund? The correct answer is option 1 Agriculture Infrastructure Fund के अंतरगत 1,00,00 क्रोड रुपे को मंजूरी दी गई है Friends यहां से एक question जो बन सकता है वो यह है कि इस Agriculture Infrastructure Fund scheme की time duration क्या है तो Friends यह 10 साल के लिए launch किया गया है Fiscal Year 2020 से Fiscal Year 2029 तक के लिए अच्छा और इस Scheme के तहथ Banks and Financial Institutions द्वारा 1,00,00 क्रोड रुपे का लोन प्रोड कराए जाएगा किने कराए जाएगा? जो Primary Agricultural Credit Societies है Marketing Cooperative Societies है Self-Help Groups है और Joint Liability Groups है इन सभी को प्रोड कराए जाएगा Next question India extended USD 1 million worth medical assistance to which country in response to a request received from the World Health Organization The correct answer is option 3 भारत ने विश्व स्वास्ते संगठन से प्राप्त request के जवाब में North Korea को 1 million American dollar की चिकित्सा सायता परदान की है North Korea की जो Supreme Leader है उनका नाम है Kim Jong-un North Korea की Capital है Pyongyang और यहां की करंसी है North Korean 1 Friends, मैप में आप देखिए Sea of Japan आपको राइट साइड में दीख रहा होगा और लेफ्ट साइड में आपको दीख रहा होगा Yellow Sea अब इन दोनों सी के बीच में जो आपको एरिया दीख रहा है यह है Korean Peninsula और इसके नौर्थ में है North Korea जो की रशिया और चाइना से लेंड बॉर्डर शेयर करता है और North Korea के South में है South Korea Next Question लाल जी टंडन जिनका हाल ही में निदन हो गया है यह मद्य परदेश राज्य के राज्य पाल थे मद्य परदेश के बारे मैंने आपको अभी दो तीन कोश्चन पहले भी बताया कि यहां के CM है सिवरास सिंग चोहान और यहां की गवर्णर है आनंदी बेन पटेल इन्हें एडिशनल चार्ज मिला हुआ है एक्चुली यह उत्तरप्रदेश की राज्य पाल भी है और मद्य परदेश की अटोमिक पावर प्रोजेक्ट एचीवड इट्स फर्स्ट क्रिटिकलिटी इन विच इस्टेट इस पावर प्रोजेक्ट इस लोकेटेड दिक्रेक्ट आंसर इस ऑप्षन टू ककरापर परमानू उर्जा परियोजना जिसकी तीसरी इकाई ने अपनी पहली प्रोजेक्ट इसकी गुजरात राज्य में इस्तित है देखिए पावर प्रोडूस करने की और जो पहला कदम होता है उसे क्रिटिकलिटी कहते हैं एक टर्म होती है फिशन यह वह प्रोसेस होता है जिसमें एक एटम का नुकलियस दो यह अधिक छोटे नुकलियाई में CIL इसने इस रियक्टर को बनाया है फ्रेंड्स आप जो ये लिश्ट देख रहे हैं ये वो पावर प्रोजेक्ट हैं जिने हाल ही में administrative approval मिला है जिसमें सबसे पहले है कुंदा कुलम जो की तमिल नाडु में इसकी 5th और 6th unit को approve किया गया है दूसरा है चूतका जो की मध्यपरदेश में है इसकी 1st और 2nd unit काएगा जो की करनाटक में है इसकी 5th and 6th unit मही बंस्वारा जो की राजस्थान में है इसकी 1st and 2nd unit और गोरकपूर फ्रेंड्स ये उत्रप्रदेश वाला गोरकपूर नहीं है ये हर्याना वाला गोरकपूर है इसकी 3rd and 4th unit को approve किया गया है देखिए यहां से question मन सकता है कि गोरकपूर ये वाल का जो plant है ये कहां पर है है ना तो answer में तो option में आपको उत्रप्रदेश भी दिया होगा हर्याना भी दिया होगा तो जिनको नहीं मालूम है जो हर्याना से बाहर स्टेट के हैं और उनको नहीं मालूम है कि कोरकपूर हर्याना में भी है ठीक है तो ये आप याद रखना और माही बंस्वारा ये है र मिजोरम मेगा फूट पार्क मिजोरम राज्य में शुरू किया गया है फ्रेंट्स मेगा फूट पार्क इसकीम दोजार आठ नो में शुरू की गई थी और किसके द्वारा मिनिस्ट्री ओफ फूट प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के द्वारा इस मेगा फूट पार्क के तहट जो गवर्मेंट ऑफ इंडिया है वो पचास करोड रुपे तक का फाइनेंशल असिस्टेंस प्रोवाइड कराती है आपको यह आंसर मालूम ही चल गया होगा जो की हाली में चली रहा है इंडियन प्रीमेर लीग 2020 यूएई में खेला जा रहा है यूएई की कैपिटल है आबुधावी फ्रेंट्स आईपेल के अगर बात करें तो यह 2008 में शुरूख हुआ था और अब यह जो आईपेल 2020 है यह 19 सितमबर से 10 नौम बर तक चलेगा मोस्ट सक्सेस्फुल टीम है आईपेल की मुंबई इंडियन्स जिसने की फोर टाइटल जीते हैं और आईपेल के चेर्मेन है ब्रिजेस पटेल यह आप याद रखना आईपेल के चेर्मेन का नाम बर्थ एनिवर्सरी ओफ चंद्र सेखर आजाद और बाल गंगादर तिलक इस ऑब्ज़र्ड ओन विच डे और आपको मालूम होगा 27 फरवरी 1931 में यह सईद हो गए थे है ना यह कई एक्जाम में पूछा जाता है और इन्होंने 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपॉब्लिकन एसोशियेशन एच एस आरे इसका गठन किया था बाल गंगादर तिलक जी की अगर बात करें तो इन्हें फर्स्ट लीडर ओफ दी इंडियन इंडिपेंडेंस मुमेंट का जाता है दफादर ओफ दी इंडियन अन्रेस्ट भी ने का जाता है और दमेकर ओफ मॉडर्ण इंडिया भी ने का जाता है तिलग जी ने अप्रेल 1916 में बेलगाओं में इंडियन होम रूल लीक की इस्थापना की थी नेस्ट कोश्चन इंडिया है इस वर्ट परसेंट ओफ वर्ड टाइगर पॉपुलेशन इंडी करेक्ट आंसार इस ओप्शन 3 भारत में दुनिया की बागों की आबादी क 70 परतीशत है और अगर हम इंडिया में टाइगर इसकी बात करें तो भारत में 50 टाइगर रिजर्व हैं जिनमें मध्यपरदेश में सबस्यादा टाइगर सें उसके बाद करनाटक और तीसे नंबर पर हैं उत्राखंड फ्रेंड्स एक्जाम में ऐसा भी पूछा जा सकता है कि सेंट पिटर्सबर्ग डिकलेरेशन किस एनिमल स्पीज की कंजर्वेशन से रिलेटेड है तो आंसर होगा टाइगर कंजर्वेशन नेस्ट कोश्चन विच एकोमर्स कंपनी हैस पार्टनरड विद मुंबई बेस्ट एको जनरल टू ओफर ओटो इंसुरेंस इन इंडिया ति क्रेक्ट आंसर इस ओप्शन वन एमजोन ने भारत में ओटो बीमा की पेशकर्च करने के लिए मुंबई इस्थित एको जनरल के साथ साज़ेदारी की है एक्स इलेक्शन कमिशनर असोक लवासा है तो यह 25 जनवरी 1950 में गठित हुई first chief election commissioner थे हमारे सुकुमार सेन और friends साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि जो ये सुकुमार सेन जी थे ये सुडान के भी chief election commissioner रह जुके थे और current composition की अगर बात करें election commission of India की तो सुनील अरोडा chief election commissioner है और इनके साथ ही है राजीव कुमार और सुसील चंदर जो की election commissioner है next question who has been appointed as interim BCCI CEO the correct answer is option 4 BCCI के interim CEO के तोर पे हिमांक अमीन को नुक थिया गया है BCCI के president है सुरव गांगुली BCCI के secretary है जे शा और BCCI के headquarters है मुंबई में which Indian organization has developed P7 heavy drop system the correct answer is option 4 DRDO ने P7 heavy drop system विक्सित किया है friends DRDO हमेशा news में रहता है एक दो हफते बाद कि या तो कोई test conduct करता है या फिर कोई system ये develop करता है तो आप इसके बारे में जानकारी याद रखना अभी आगे भी काफी question DRDO से related आएंगे तो आप revise करने की कोशिश करना DRDO का headquarters निउ डेली में DRDO की chief है जी 37 Reddy और DRDO 1958 में गठीत हुआ था friends जो ये P7 heavy drop system है इसकी खाचत ये है कि ये 7 ton तक का weight जो military जो stores होते हैं या फिर जो military सामान होता है उनको एक जगा से दूसरी जगा पर ड्रॉप कर सकता है Next question Which annual meeting of the US India Business Council with the theme of building a better future was held recently The correct answer is option 3 हाल ही में US India Business Council जो की एक meeting हुई तो पूछा जा रहा है कि ये कौन सी बैठक थी तो ये 45 बैठक आयो जित की गई Friends question गुमा कर भी पूछ सकता है चार theme देदेगा और पूछेगा कि US India Business Council जो हाल ही में हुई थी संपन हुई इसका theme क्या रहा है इस साल का तो theme भी आप याद रखें Building a better future Next question With which PSU Ministry of Defense signed a contract for procurement of 1512 mine plow for T-19 tanks The correct answer is option 4 BEML यानि भारत Earth Movers Limited जिसका headquarters बेंगलूरू में है रक्सा मंत्राले ने इसके साथ T-19 tankों के लिए 1512 mine plow की खरीद के लिए एक अनुवंत पर हस्ताक्षर किये हैं और ये deal 557 करोट रुपे में हुई है T-19 tank के उपर mine plow लगाए जाएंगे Friends, mine plow एक ऐसा यंत्र है जिससे जमीन को खोथ कर सावधानी से विस्पोटक को बाहर डूंड कर निकाला जा सकता है देखे कई बार ऐसा होता है कि जो दुश्मन आर्मी होती है है ना एनिमी आर्मी जो होती है वो बीच में कोई विस्पोटक डाल देती है mine wispotak लगा देती है तो यह जो mine plow होते हैं यह उस विस्पोटक को उखाड कर फैक देते हैं जिससे की जो पीछे सेना आ रही हो उसके लिए रास्ता साफ हो जाता है Next question How many Chinese apps were banned by India on July 24, 2020 in addition to the earlier 59 banned apps The correct answer is option 3 देखिए भारत ने पहले 69 एप्स बेंड की है ना Chinese एप तो इसमें कोईशन है पूछ रहे हैं कि इसके अलावा भारत ने 24 जुलाई 2020 खो और कितनी एप्स बेंड की तो 47 चाइनीज एप और बेंड की है और यह बेंड किस मिनिस्ट्री ने लगाया है Very potential question यह काफी यह पूछा जा सकता है याद रखना कि यह बेंड की मिनिस्ट्री ने लगाया जाया गया है तो यह बेंड लगाया है Ministry of Electronics and Information Technology ने और इसके जो प्रभारी है इस मिनिस्ट्री के वेह है रवी संकर प्रसाज जी Next question To provide psychosocial support to students for their mental health which ministry has launched an initiative called Manodrapan The correct answer is option 1 चात्रों को उनके मानसिक स्वास्ते के लिए मानो सामाजिक साहता प्रदान करने के लिए Ministry of HRD ने Manodrapan नामक एक पहल शुरू की है Friends, Ministry of HRD का अब नाम हो चुका है Ministry of Education और इस Ministry के प्रभारी है रमेश पोकरियाल निशंग Friends, ये भी आद रखना कि सिक्सक परव मनाये गया 8 से 25 सितंबर 2020 में इस तरह के पूछे जाते हैं कि ये वीक कब मनाये गया और जैसे पोशन मा है ये भी सितंबर में मनाये जा रहा है 7 सितंबर से 31 सितंबर तक पोशन मा बनाये गया है तो इस तरह के कोश्चन आ जाते हैं Next question Who has been chosen for the 2020 Vaughan Karman Award by the International Academy of Astronautics Sweden The correct answer is option 1 International Academy of Astronautics Sweden द्वारा 2020 Vaughan Karman पुरसकार के लिए इसरो के चीफ कैलासावादीवू C1 या शोर्ट में कह सकते है के C1 इनको चुना गया है Next question जगदीव who recently passed away was associated with which field The correct answer is option 4 देखे जगदीव जिनका पुरा नाम था सैयद इस्तियाक एहमद जाफरी इनका हाल ही में निधन हो गया है और ये फिल्म इंडरस्ट्री से जुड़े हुए थे आपने इने पुरानी मोवीज में देखा भी होगा ये हास से कलाकार की रूप में अपने एक्टिंग किया करते थे 400 से ज़्यादा फिल्म इनों ने की हुई है Next question Which country is the largest generator of e-waste as per United Nations Global e-waste Monitor 2020 The correct answer is option 1 संयुक्त राष्ट के Westwick e-kacra Monitor 2020 के अनुसार e-kacra का सबसे बड़ा उत्पातक देश चाइना है और इसके बाद है USA और थर्ड नंबर पर आता है इंडिया Next question A suspected case of bubonic plague has been detected in which country? The correct answer is option 1 चाइना में bubonic plague के एक संदिक्द मामले का हाल ही में पता चला है Friends bubonic plague bacterial disease है and it is caused by bacterium yersinia pestis Next question The union cabinet has approved the extension of प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना till which month? The correct answer is option 3 Kendriya मंत्री मंडल ने प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना को November 2020 तक extend कर दिया है यानि इसको November 2020 तक विस्तार कर दिया है Friends प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना की अगर बात करें तो इसमें free of cost food grains दिये जाते हैं यानि rice और wheat दिये जाते हैं 5 kg per person per month और 81 करोल लोग इसका फायदा उठा रहे हैं Next question Trifad signed MOU with which IIT for उन्नत भारत अभियान The correct answer is option 1 Trifad ने उन्नत भारत अभियान के लिए IIT Delhi के साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्सर किये है और Trifad किस मिनिस्टे के अंदर काम करती है यह है Tribal Affairs Ministry और Trifad यहीं इंप्लिमेंटिंग एजन्सी है वन धन योजना के लिए Next question PM Modi inaugurated Asia's largest solar power project in which city of Madhya Pradesh The correct answer is option 1 परधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने Madhya Pradesh के रेवा सहर में Asia की सबसे बड़ी सोर उर्जा परियोजना का उत्गाटन किया है Friends question इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि परधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने Madhya Pradesh के रेवा सहर में जो सोर उर्जा परियोजना का उत्गाटन किया उसकी capacity कितनी है तो यह है 750 MW 750 MW और Madhya Pradesh के बारे में आपको पहले भी बता चुका हूँ इससे पहले दो questions आचुके है है न तो आपको याद हो चुका हुआ कि CM कोन है Governor कोन है और Capital क्या है और जिन राज जो से border share करता है MP ये भी मैं आपको बता चुका हूँ उत्रप्रदेश, 36 गड, महराष्ट, गुजरात और राजस्थान Friends इस तरह से आप अपना revise भी करते रहिए क्योंकि कई states ऐसे हैं जो बार-बार आते रहेंगे तो आप उनका data mind में revise करते रहिए Next question Saroj Khan who recently passed away was associated with which profession The correct answer is option 2 देखिए Saroj Khan जी का हाली में निदन हो गया है और आप में से कई लोग जानते भी होंगे कि ये काफी famous choreographer रही है और जो dance form होती है मुझरा उसके लिए ने जाना जाता था First woman choreographer in Bollywood ये ने कहा जाता है Next question Which state became the first state in the country to provide LPG cash connections to all the households The correct answer is option 3 Himachal Pardes सभी घरों में LPG cash connection परदान करने वाला देश का पहला राज्य पन गया है हिमाचल परदेश के CM है जैराम ठाकुर यहां के governor है बंदारो दत्तत्रे और अगर हिमाचल परदेश की capitals की बात करें तो शिमला जो की summer capital है और धर्मशाला है यहां की winter capitals इस्पिती वैली सेपकिला देपसा पास रोतांग पास बाराल अच्छा पास यह सभी हिमाचल परदेश में है हिमाचल परदेश की अगर बात करें तो यह जम्मो एंड कश्मीर और लद्दाक इंदो यूनियन टेरिटरीस के साथ साथ पंजाब, हरियाना, उत्राकंड और उत्तर परदेश से अपनी लेंड बोर्डर शेयर करता है next question which state has recited to upgrade the dehing पठकाई wildlife century into a national park the correct answer is option 2 असमराज जने dehing पठकाई वन्यजीव अभ्यारणने को राष्टे उध्यान में अपग्रेट करने का निर्न लिया है फ्रेंट जब भी कोई wildlife century किसी national park में अपग्रेट की जाती है तो वहाँ पर regulation और strict कर दी जाती है आसाम के CM है सरवनन्द सोनवाल यहां के governor है जगदीश मुखी और आसाम की capital है दीशपूर आसाम जिन राज्यों से border share करता है वे हैं अरुनाचल परदेश, नागालेंड, मनिपूर, मेगाले, त्रिपुरा, मिजोरम, वेंड, वेस्ट बेंगॉल साथ ही यह भूटान और बांगलादेश के साथ भी border share करता है फ्रेंट्स नोर्थिस्ट स्टेट्स किन-किन देशों के साथ अपने boundary share करते हैं यह question SSC और railways में कई बार banks में भी पूछा जाता है तो आप सभी नोर्थिस्ट स्टेट के जो land border हैं यह आप याद रख लिए next question which state has launched बलराम scheme to provide credit to 7 lakh landless farmers the correct answer is option 2 Odisha राज्ये ने 7 लाक भूमी हीन किसानों को रिंड परदान करने के लिए बलराम योजना की सुरुवात की है और इसकी जो total credit रहेगा वो रहेगा 1040 क्रोर और friends यह आद रखना की किन के लिए है यह 7 lakh landless farmers यानि भूमी हीन किसानों के लिए योजना launch की गई है और इस योजना में बलराम scheme में Odisha का साथ देगी NABARD National Bank for Agriculture and Rural Development ठीक है तो यह question भी आ जाता है कि जो Odisha में Odisha ने बलराम scheme launch की है तो यह किस agency के साथ collaborate करके की है तो option आ जाता है RBI, NABARD, SEBI या फिर कोई और या SIDBI इस तरह से आ जाता है तो answer रहेगा NABARD question किसी भी तरह से पूजाद आ सकता है तो आप इसको याद रखिए और मैप से देखे Odisha की इन राज्यों के साथ अपनी लेंड बोर्डर शेयर करता है West Bengal, जहारखंड, 36 गड़, एंड आंध्रप्रदिस next question Dom Sibley who became the first cricketer to violate ICC's saliva ban rule place for which country the correct answer is option 1 आपको पता ही होगा COVID-19 की वज़े से ICC ने बोल पर अपनी saliva लगाना के लिए प्रतिबंद लगाया था तो Dom Sibley जो की West Indies के खिलाफ test match खेल रहे थे ये England के हैं तो इन्होंने इस लार प्रतिबंद नियम का उलंगन किया next question which country has banned free internet for social media the correct answer is option 4 बंगलादेश ने social media के लिए मुफ्त इंटरनेट पर प्रतिबंद लगा दिया है और अगर बंगलादेश के हम बात करें तो कौन-कौन से राज्य बंगलादेश से लेंड बॉर्डर शेयर करते हैं आसाम, त्रिपुरा, मिजोरम, मिघाले, एंड वेस्ट बेंगॉल नेस्ट कोश्चन, एनसे 2nd is the first ever military satellite of which country दी करेक्ट आंसार इस ओप्शन 4 एनसे 2nd, साउथ कोरिय का पहला सैन ने उपगरे है फ्रेंड साउथ कोरिय की अगर बात करें तो इसकी कैपिटल है Seoul और इसकी करंसी है साउथ कोरियन 1 नेस्ट कोश्चन, which country launched its interplanetary mission Tianwen 1 2 मार्स ती करेक्ट आंसार इस ओप्शन 1 चाइना ने मंगल पर अपना पहला interplanetary mission Tianwen 1 लौँज किया है चाइना के प्रीमियर है ली के कुइंग और यहां के प्रेजिडेंट है शी जिन पिंग और चाइना की केपिटल है बीजिंग यह चाइना में है और किस रीवर पर है यांग से रीवर यह S.S.C. और रेलवेस में पूछा जा सकता है तो इसको याद रखना next question Google has relaunched its social networking platform Google Plus by what name the correct answer is option 1 देखे Google ने Google Plus का नाम अब Google Crunch रख दिया है next question Gene Custex has been appointed as the new prime minister of which country the correct answer is option 1 Gene Custex को France देश का नया प्रदानमंत्री न्यूक थिया गया है France के President है Emmanuel Macron और यहां की Capital है Paris France जिन देशों के साथ अपनी land boundary शेर करता है वह है Belgium, Luxembourg, Germany Switzerland, Monaco Italy, Andorra and Spain next question Lynn Dan who has announced his retirement from badminton belongs to which country the correct answer is option 2 Lynn Dan जिन्होंने हाल ही में अपने सन्यास की खोशना की है यह चाइना देश से बिलोंग करते हैं Friends काफी काफी famous नाम है badminton game में इनका Lynn Dan का जैसे cricket में MS Droney सचिन तलुकर, विराट कॉली इनके नाम है एसी ही badminton में Lynn Dan का नाम है next question anti-tank guided missile दुरुवस्त्र has been developed by which organization the correct answer is option 2 anti-tank guided missile दुरुवस्त्र को DRDO द्वारा विक्सित किया गया है देखे फिर से DRDO आगया तो आप revise कीजिए मैंने पिछले question में आपको क्या-क्या बताया था DRDO किस साल में गठित हुआ इसके chairman कौन है इसका headquarters क्या है तो यह सब आप revise कीजिए अंतर यह है कि हैलीना वेपन system जो है वो इंडियन आर्मी में इंड़क्ट किया गया है जबकि जो यह दुरुवस्त्र है यह इसी का version है इसको इंडियन एरफोर्स में इंड़क्ट किया गया है और हैलीना जो है यह थर्ड जनरेशन फायर एंड फोर्गेट क्लास एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है नेस्ट कोश्चिन इंडियन नेवल सीप्स कंड़क्टेड पासेज एक्ससाइज विद दी नेवी ओफ विच अमंग दा फॉलोइंग कंट्रीज ति करेक्ट आंसार इस ओप्शन फोर भारतिय नौसेनिक जहाजों ने निम्न में से सभी देशों के साथ पासेक्स अभ्यास किया है और ये सभी देश कोन है यूएस से जापान एंड फ्रांस और हाली में आस्ट्रेलिया के साथ भी किया है जापान के साथ स्टेट आफ मेलाका में किया है और यूनाइट्ड स्टेट के साथ किया है अंडमाने निकवार आइलैंड और और आस्ट्रेलिया के साथ हाली में किया है ये किया है नौर्थ अरेबियन सी में next question who has stay in ंडिया and study in ंडिया committee set up by ministry of HRD the correct answer is option 4. Ministry of HRD द्वारा गठीत, Stay in India और Study in India कमेटी के परमुख है, University Grants Commission यानी UGC के चेर्मेन धिरेंदर पाल सिंग या D.P. सिंग Next question, Amla Sankar who recently passed away was associated with which profession? The correct answer is option 2. Amla Sankar जिनका हाल ही में निदन हुआ है, ये काफी famous choreographer रही है और ये wife थी ओदे Sankar की, जो की खुद ही काफी famous dancer रहे हैं Next question, Lee Hissung-Lung has been re-elected as the Prime Minister of which country? The correct answer is option 2. Lee Hissung-Lung सिंगापूर देश के राष्टपती के रूप में फिर से चुने गए हैं और ये People's Action Party, P.A.P. के Secretary General है, सिंगापूर की अगर बात करें तो यहाँ पर चार ओफिचल लेंग्वेजेस हैं, English, Malay, Chinese and Tamil याद रखना, friends, Tamil और यहाँ के President है, Harima Yaakob और सिंगापूर की करणसी है, Singapore Dollar What is the name of the unmanned space probe to Mars launched by United Arab Emirates from Tanakhshima Space Center in Japan? The correct answer is option 1 UAE द्वारा जापान के तनेग शीमा अंत्रिक्स केंद्र से जो प्रशेप्तित मंगल पर मानव रहित अंत्रिक्स प्रोब भेजा गया है, उसका नाम है Hope Hope probe, ठीक है, और यह करने वाला, जो United Arab Emirates है, यह Arab World का पहला देश बन गया है, जिसने Mars पर कोई अपना Space probe launch किया हो, friends, अगर UAE की बात करें, तो यह इसने एक target पी रखा है, कि 217, सन 217 तक यह Mars पर settlement करेगा, और अगर जनवरी में, जनवरी के Current Affairs की बात करें इस साल के, तो हज या अलमनसूरी, यह UAE के पहले परसन बन गए है, जो की Space में गए है, यह काफी यह Astronaut है, UAE के, और यह UAE के पहले परसन बने गए है, जो की Space में गए है, Next Question, 36th Bi-Anual Edition of ASEAN Summit 2020 was held in which city, the correct answer is option 2, देखिए यहाँ पर पुछा है, कि 36 जो Bi-Anual Edition है, ASEAN का, ASEAN की full form होती है, Association of Southeast Asian Nations, तो इसकी जो 2020 की Summit हुई है, यह किस सहर में हुई, तो यह हुई है वियतनाम के हनोई सहर में, और अगर हम बात करें, ASEAN कंट्रीज की, तो 10 मेंबर हैं इसमें, Indonesia, Thailand, Singapore, Philippines, Malaysia, वियतनाम, Brunei, Cambodia, Myanmar and Laos, और फ्रेंड्स, इस 36th edition की जो theme रही है, वो है, cohesive and responsive ASEAN, तो यहाँ से हुआ है, यह हो सकता है, दूसरा यह पूचा जा सकता है, कि हाल ही में, ASEAN की कौन जी Summit संपन हुई, तो यह थी 36th, और तीसरा किस तरह से पूचा जा सकता है, यह पूचा जा सकता है, कि 36th, जो ASEAN की अभी Summit हुई है, इसका theme क्या रहा है, तो theme रहा है, cohesive and responsive ASEAN, next question, what is India's rank in the Sustainable Development Goals Index 2020, the correct answer is option 4, सतत विकास लक्षो सूचकांग 2020 में भारत की rank रही है, 117, और अगर इसमें top countries की बात करें, तो पहले नमबर पर है Sweden, दूसरे पर है Denmark, और तीसरे पर है Finland, Friends, ये सभी 17 गोल आपको दिखाए गए हैं, ये पूछ लेते हैं कि 4 गोल कौन सा है, या 5 गोल कौन सा है, तो ये आप याद कर लेना, इसकी tricks भी हैं, ये मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो लाऊंगा, जिनमें एक simple trick से इसको याद किया जा सकता है, The correct answer is option 2, तो overdraft saving the Indian saver, ये पुस्तक लिखी है, RBI के 24 वे गवर्णर, उरिजीत पटेल लें, और ये 5th RBI गवर्णर हैं, जिन्होंने अपनी टर्म पूरी होने से पहले ही, रिजाइन कर दिया था अपनी पोस्ट से, next question, who authored a song of India, अब इस question में पूछ रहे हैं कि a song of India, इसके लेखक कौन है, तो इसके लेखक है, Ruskin Bond, friends, Ruskin Bond की अगर बात करें, तो ये उत्राखंड की मसूरी में रहते हैं, और देखें, ये जो है, बच्चों की books ज्यादा लिखते हैं, जो बच्चों से जुड़ी books होते हैं, उनको ये ज्यादा प्रिफर करते हैं, लिखना, तो देखें, काफी famous writer हैं, और exam में question मन जाता है इन से, तो अगर आप कभी exam में ऐसा हो जाए, कि किसी पुस्तक के बारे में पूछा गया हो, और वो पुस्तक बच्चों से related हो, उसका title बच्चों से related हो, तो ऐसा आपको पता नहीं चल रहा हो कि क्या answer होगा, और उसमें Ruskin Bond भी option है, और आपका मन है कि answer लगाना है, तुक्का मारना है या guess करना है, तो friends मैं आपको recommend करूँगा कि 95% answer उसका Ruskin Bond होगा, क्योंकि ये बच्चों से जुड़ी किताबे ही launch करत तो आप Ruskin Bond answer करके आईएगा, और अगर इनकी बात करें तो इनको साहित Academy Award मिला था 1992 में, इनकी रचना के लिए जिसका नाम है Our Trees Still Grow in Dehera, और अगर इनके और notable works की बात करें तो वह है A Flight of Pigeons, और दूसरा है The Blue Umbrella, Who authored Quest for Restoring Financial Stability in India? The correct answer is option 3, इसमें हमें बताना है Quest for Restoring Financial Stability in India, इस पुस्तक को किस ने लिखा है? तो इसका आंसर है Viral Aacharya ने, जो की RBI के Deputy Governor रह चुके हैं, इन्होंने भी अपना टर्म पूरे होने से पहले ही इस्तिफा दे दिया था Next Question, नेला सत्यनारायन, who passed away recently, was the first female election commissioner of which state? The correct answer is option 3, नेला सत्यनारायन, जिलका हाल ही में निदन हो गया, ये महराष्टे राज्य की पहली मैला आयुक्त थी और अगर हम महराष्ट की बात करें, तो ये किन्नाज्यों से अपना land border share करता है, तेलंगाना, गोवा, करनाटग, चतिसगड, गुजरात, एंड मध्यपर्देश, साथी साथ ये, दाधरा एंड नागर हवेली एंड दमनेंदियू, इस union territory से भी अपनी land border share करता है next question, who has been appointed as the first chairman of the International Financial Services Center Authority, IFSCA for a three years term, the correct answer is option 4, तीन वर्ष की अबदी के लिए, अंतराष्टे, वित्तिय, सेवा, केंद्र, प्राधिकरण के पहले अध्यक्ष के रूप में, इंजेती स्रीनिवास को न्यूक्त किया गया है अगर हम International Financial Services Center Authority की बात करें, तो ये है, गुजरात International Finance Tax City, यानि Gift City, जो की गांधी नकर में है इंजेती निवास, जिनकों की International Financial Services Center Authority का पहला चेर्मेन बनाया गया है, तो इनकी जो ये निउक्तिय कितने सालों के लिए की गई है, तो आंसर होगा तीन साल के लिए नेस्ट कोश्चन, विच फाइनेशल इंस्टिटूशन है और गनाइस्ट इस फर्स्ट डिजिटल चोपाल तो मार्क इट्स 39 फांडेशन डे, ती करेक्ट आंसर इस ओप्शन वन, नाबाड ने अपने 49 इस्थापना दिवस को मनाने के लिए अपना पहला डिजिटल चोप आयोजित किया है, नाबाड किया कर बात करें तो 12 जुलाई 1982 को इसका गठन हुआ, इसका हैटकॉर्टर से मुंबई में और नाबाड की चेर्मेन है, गोविंद राजोलू चिंतला, नेक्स्ट कोश्चन, The correct answer is option 2, बारते रिजर्व बैंक के आकड़ो के अनुसार, वित्वर्ष 2020-21 में, Market Borrowings में, जो पहला, जो टोप पर राजरा है, वो है तमिल नाडू, इसने सबसे ज़्यादा Borrowings की हैं, और इसके बाद आता है महराष्ट, फिर आंद्रपर्देश, और फिर आता है राजस्थान, और तमिल नाडू का अब मैप से भी दे सकते हैं, यह करनाटक, आंद्रपर्देश, और केड़ला के साथ अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है, साथी साथी है पुडूचेरी, जो एक union territory है, इसके साथ भी लैंड बॉर्डर शेयर करता है, नेश्ट कोश्चन, विच इंडियन रेलवेज जोन हैज लॉंच एन एप कॉल्ड चेक इन मास्टर फॉर दा टिकेट चेकिंग स्टाफ, ति correct answer is option 3, देखें, चेकिंग मास्टर एक एप लॉंच की गई है, तो पूछा गया है भारतिये रेलवेज के किस जोन ने लॉंच की है, तो answer होगा central जोन ने, और central रेलवेज जोन का हैटकॉर्टर से मुमबई में, next question, which football club won its 34th La Liga Champions 2019-20 title, the correct answer is option 4, Real Madrid, जो कि एक Spanish professional football club है, इसने अपना 34th La Liga Champions 2019-20 football का खिताब जीता है, friends, ये titles भी पूछे जाते हैं exam में, bank exam में खास कर, तो याद रखना, आगे एक और question आएगा, इस से related, तो ये दोनों question आप note कर लेना, अगर आपने पहले नहीं पड़े हैं तो, which state has launched a new mobile application called self-scan, to scan documents, the correct answer is option 4, West Bengal ने दस्तावेजो को scan करने के लिए self-scan नामक एक नया mobile application launch किया है, West Bengal के अगर बात करें तो यहाँ के governor है जगदीब धनकर, और यहाँ की CM है ममता बैनर जी, और यहाँ की capital है कॉलकाता, बांगलादेश जिन राज्यों से land border share करता है वो है Odisha, जारकंड, बिहार, सिक्किम एंड आसाम, साथी साथ बांगलादेश के साथ भी यह land border share करता है, Next question, Who presented India's second voluntary national review report at the United Nations high-level political forum on sustainable development? The correct answer is option 3, सतत विकास पर संयुक्त राष्टे उच्च इस तरिये राजिनेतिक forum में भारत की दूसरी स्वैच्छिक राष्टे समिक्स्या report नीती आयोग द्वारा प्रस्तुत की गई? Friend question ये भी पूछ सकते हैं कि नीती आयोग ने कौन सी report हाल ही में संयुक्त राष्टे उच्च इस तरिये राजिनेतिक forum में सम्मिट की? तो ये होगा second report और नीती आयोग के अगर बात करें तो एक जनवरी 2015 में इसको बनाये गया था planning commission को इसने replace किया था और इसके first vice chairman थे अरविंद पनगरिया और chairman तो तभी से इसके परदानमंत्री नरेंदर मोदी हैं और current vice chairman है राजीव कुमार और नीती आयोग के CEO हैं अमित सब्सक्राइब कांथ तो यह याद रखना है चंद्रिका प्रसाद चन संतों की has been elected as the president of which country करेक्ट आंशारी ओप्शन 3 चंद्रिका प्रसाद चैन संतों की को सुरी नाम तेसके राष्टपति के रूप में चुना गया है फ्रेंट्स याद रखना सुरी नाम साउथ अमेरि देखो नेस्ट वस्चन एटी एल एप डेवलप्मेंट मॉड्योल फॉर इस्कूल चिडरन ओल एक्रॉस दी कंट्री हैस बीन लॉंच्ट बाइविच एजनसी ती क्रेक्ट आंसार इस ऑप्शन 3 देशबर में इस्कूली बच्चों के लिए एटी एप डेवलप्मेंट मॉ अब्डिल का मकसद है कि आप अभी बच्चे क्या करते हैं एप यूज करते हैं तो बच्चों का लेवल उस इस्तर तक बढ़ा देना है कि वे एप यूज करने के बज़ा एप बनाने पर ध्यान दे बतलब यूज तो करेंगे ही लेकिन उनका दिमाग इतना अच्छा कर दे कि वो एप भी बनाने लगे हैं नेस्ट कोस्चन मिसन व्रेक्षार ओपन 2020 हैस बीन लॉंच्ट पाइविच इस्टेट कवर्मेंट अधी करेक्ट आंसर इस ओप्शन फोर मिसन व्रेक्षार ओपन 2020 उत्तर परदेश सरकार द्वारा सुरू किया गया है और यह सुरू किया ग परदेश डेली उत्राकंड बिहार मध्यपरदेश जारकंड एंड चत्तिसगड साथी नेपाली के साथ भी लैंड वो डिक्षर करता है नेस्ट कोस्चन विच टीम वान दा प्रीमेर लीग 2019-20 सीजन ती क्रेक्ट आंसर इस ओप्शन त्री तो लीवर्पुल जो कि एक जीता है वो रियल मेट रिट ने जीता था और यह हो गया प्रीमेर लीग तो यह दो कोश्चन आप नोट कर लेना काफी इंपोर्टेंट रहने वाले हैं आपके आने वाले एक्जाम्स के लिए विच बैंक हैस ओफर्ड एन इंस्टेंट कार लोंस तो एक्सिस्टिंग कस्टमर्स थू एन इनिशिएटिव काल जीप ड्राइव ती करेक्ट आंसर इस ओप्शन त्री एच्ड एफसी बैंक ने जीप ड्राइव नामग एक पहल के माध्यम से अपने मौजूदा गराकों क ततकाल काल रिंड की पेशकस की है गुड़नी थोरलासियस जोहांसन है इनको आइसलेंड के राष्टपती के रूप में फिर से चुना गया है आइसलेंड की कैपिटल है रे जैक्विक और यहां की करंसी है करोना नेक्स्ट कोश्चन फ्रेंड की ब्रेंड अंबस्टर के रूप में ब्रेटली को न्यूक दिया गया है एक इंडियन न्यूज एंड इन्फोर्मेशन वेबसाइट है जो की क्रिकेट, फुटबोल और कबड़ी को कवर करती है क्योंकि इसके पीछ एड़ डा लिखा है तो आप इसको किसी और चीज से रिलेट मत करना ये एक अपनी अलग वेबसाइट है जो की क्रिकेट, फुटबोल और कबड़ी को कवर करती है इस बैंक की अगर बात करें तो हाली में ये काफी चर्चा में रहा चर्चा में मतलब कि बैंकिंग अवेर्नेस से रिलेटेड काफी चर्चा में रहा क्यों रहा? क्योंकि ICICI Lombard Insurance Company ने येस बैंक के साथ बैंक का शोरेंस पेक्ट साइन किया है बैंक का सोरेंस का मतलब होता है कि बैंक जो है अपने कस्टमर्स को जिस कंपनी के साथ इनोंने एगरिमेंट साइन किया है उसकी इंसरेंस स्कीम्स अपने कस्टमर्स को बेचता है तो येस बैंक क्या करेगा? ICICI Lombard की जो इंसरेंस स्कीम्स है इसको अपने बैंकिंग कस्टमर्स को सेल करेगा या प्रोमोट करेगा आप क्या सकते है और इसी तरह का पैक्ट SBI General Insurance ने भी साइन किया है येस बैंक के साथ और SDFC Life इसने भी येस बैंक के साथ इसी तरह का Insurance Pact साइन किया है तो तीन करेंट अफेर्स आपके ये कवर होगा इसके साथ कॉस्चन के महदी मोहमद गुलेट वाज अपॉंटेट एस अच्टिंग प्राइम मिनिस्टर आफ विच कंट्री? The correct answer is option 3 महदी मोहमद गुलेट को किस देश के कारेवाख प्रदानमंत्रे के रूप में न्यूक्ति आ गया था? ये पूछा है तो answer होगा सोमालिया तो ये जुलाई का है current effect तो इसलिए तब किया गया था और लेकिन जो हाल ही में अब नए प्राइम मिनिस्टर बन गए है उनका नाम है मोहमद होसन रोबल ठीक है? तो ये आप याद रखना और सोमालिया के प्रेजडेंट है मोहमद अब्दुलाही फरमाजो सोमालिया की कैपिटल है मोगदीशू निगार जोहर पाकिस्तान सेना की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल बनी है पाकिस्तान के PM के अगर बात करने तो इमरान खान है यहां के प्रेजडेंट है आरिफ अलवी और पाकिस्तान की कैपिटल है इसलामाबाद आपको याद होगा SSC जिस तरह से अपना एक्जाम प्रेटन बदल रहा है कोश्चन कहीं से भी आ जाते हैं तो पिछले साल SSC ने पाकिस्तान के प्रेजडेंट का नाम पूछ लिया था तो कई बच्चों को मालूमी नहीं था कि प्रेजडेंट कोन है या फिर यहां के आर्मी चीफ है वे नियूज में आते हैं तो प्रेजडेंट याद रखना आरिफ अलवी हैं यहां के प्रेजडेंट के रूप में प्रियंका चोपडा को नुक्त किया गया है और टोटल 50 सेलेब्रिटी इसमें अंब्रेजडेंट बनाये गए हैं उन्हीं में प्रियंका चोपडा भी है फ्रेंट देख़े हमारा मकसद यह रहता है कि जब भी हम आपको current affairs पढ़ाते हैं जो की daily current affairs आते हैं तो इसमें हमारा मकसद यह रहता है कि बीना इधर उधर की बाते किये गए हम अपने topic पर ही stick रहें क्योंकि देख़ें आप लोग तयारी कर रहे हैं आप लोगा time काफी important ह काफी precious time है काफी crucial time है तो हम इधर उधर की बाते ना करते हुए सीधे content पर बात करते हैं तो इसलिए आप डेली हमारी वीडियोस देखा करें आपको काफी benefit मिलेगा आप एक महीना देखकर देखिए क्योंकि static gvk भी इसके साथ cover हो रही है तो आपको खुदी अपने में अपन फ्रेंड़ी वियरेबल डिवाइस लॉंच्ट बाइविच इंस्टिटूट ऑफ मैनेजमेंट ती करेक्ट आंसार इस ओप्शन फोर वैली बेंड जो की एक यूजर फ्रेंड़ी वियरेबल डिवाइस है इसको आई-ई-एम कोजी कोड ने लॉंच किया है अच्छा अब य स्की दूरी से कम में खड़े हैं तो एक तुरंत यह अलारम देगा कि आप सोचल डिस्टेंस बनाए रखिए ऐस्थ्रोस मिशन इज एस्सवीड़ विद विज कंट्री ती कर्रेक्ट आंसार इस ओप्शन वन अस्तोस मिशन यूएस से देश से संबंदित है देखें ऐस्थ्रोस का मतलब है ऐस्टो फिजीक्स इस्टास फिरिक टेलिस्कोप फोर हाई स्पेक्ट्र रिजॉलुशन इसको नासा लॉंच करेगा और यह अंटार्क्टिका से लॉंच किया जाएगा दिसंबर 2023 में इसमें एक बैलून होगा जिसके साथ एक टेलिस्कोब अटेच होगा जो की इस्टेटोसफेर में स्टेटोसफेर से उब्जर्व करेगा उन वेवलेंज को जो की ग्राउंड से मे सेंटर इन विच सिटी ती करेक्ट आंसार इस ओप्शन फोर नेशनल पेमेंट्स कोर्परेशन ऑफ इंडिया हाइदराबाद सहर में अपना स्मार्ट डेटा सेंटर इस्थापित करेगा और इसको कौन बनाएगा एलेंटी यानि लार्शन एंड टर्बू कंपनीज को बना दी करेक्ट आंसार इस ओप्शन फोर एन सिवा रामन आई सी आरे लिमिटेड जो कि एक क्रेडिट ट्रेटिंग एजन्सी है इसके नए सी यो और एमडी के तोर पर न्यूक थिये गए हैं और आई सी आरे लिमिटेड का हैटक्वार्टर से गुरु ग्राम इन हरियाना मोबाइल मास्टर जी अ क्लास्रूम टू होम टीचिंग सेट अप हैं मोबाइल मास्टर जी इसको लॉंच किया है आई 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 टी कानपूर ने नेस्ट कोश्चन फू लॉंच्ट एन इंडिजीनेस सोशल मीडिया एप एलिमेंट्स इस तरह की सुविधाएं इसमें दी गई है आत्म निरपर भारत के आत्म निरपर भारत अभियान के तहत इस एप को बनाया गया है नेस्ट कोश्चन इंडियन रेलवेस तो गेट रेडियो फ्रिक्वेंसी इडेंटिफिकेशन टेग इन आल दे वेगन्स बाइच एर दी करेक्ट आंसर इस ओप्शन फोर बारतिय रेलवे दिसंबर दो हजार बाईस तक अपने सभी वेगन्स में रेडियो फ्रिक्वेंसी ग्रैंड प्रिक्वेंटी टी करेक्ट आंसर इस ओप्शन एक रेक्वेंसी युक्रीं यही ज्यादातर रेश जीतते रहते हैं आगे पीछे यही चलते रहते हैं और हाली में जितनों बहुंद गया इसकी एक अलग लिस्ट भी आपको मैं कराऊंगा एक अलग वीडियो बन आंसर दे सकें देखिए जो लोईस हैमिल्टन है ये ब्रीटिश है और ये मर्सेडीस के लिए रेसिंग करते हैं मैक्स वर्ष टैपन ये बेल्जियम के हैं जो कि रैडबुल के लिए रेस करते हैं ड्राइविंग करते हैं वर्टेरी बोटस ये फिनलैंड के हैं जो कि अगें Mercedes के लिए ड्राइविंग करते हैं रेसिंग करते हैं Friends SSC में question दो बार पूछा जा चुका है कि Silverstone ये किस sports से related है तो इसका answer होगा F1 racing जो Silverstone है ये एक racing circuit है जो कि England में है तो ये fact आप याद रखना Who has been conferred with the first Professor P.C. Mahalanobis Award in Official Statistics for Lifetime Achievements The correct answer is option 2 आजीवन उपलब्दियों के लिए आधिकारिक सांखिकी में पर्थम Professor P.C. Mahalanobis प्रुषकार से C. Rangarajan को सम्मानित किया गया है इस question में पूछा है कि जो वी पट्टाबाई राम की जो पुस्तक है future of higher education 9 Megatrends ये किसके द्वरा लॉंच की गई तो अगैन इसको लॉंच किया है हमारी Vice President वंकईया नाइडू जी ने और पिछले question में हमने क्या देखा था element app ये भी किसने लॉंच की थी वंकईया नाइडू जी ने विच मिनिस्ट्री लॉंच्ट अवेबिनार कॉल्ड नाडी विज्ञान अ कंप्लेट सॉलूशन फोर इस्पाइनल डिस ओर्डर्स ती correct answer is option 1 नाडी विज्ञान रेडी के हड़ी के विकारों के लिए एक पूर्ण समाधान इस वेबिनार को सुरू किया है Ministry of Tourism ने Friends, option में आपको Ministry of Health अगर मिलता और आपको इस question का answer ना पता होता तो आप Ministry of Health जरूर करके आते तो याद रखना ये लॉंच हिया है Ministry of Tourism ने बहुत जुरूरी है crop insurance campaign launched by which company दी correct answer is option 4 बहुत जुरूरी है फसल बीमा अभियान भारती एकसा जनरल इंसुरेंस द्वारा लॉंच किया गया है अगर हम भारती एकसा जनरल इंसुरेंस से जुड़े current affairs की बात करें तो हाल ही में SBM bank के साथ इन्होंने bank assurance partnership की है bank assurance के बारे मैंने आपको पीछे question ने बताया था yes bank के जो yes bank से related question आया है तो आप revise करने कोशिस कीजिए कि मैंने क्या बताया था next question India's first DGCA approved drone training school has been approved in which city the correct answer is option one बारत का पहला DGCA स्विक्रत drone training school माराष्ट के मुंबई सहर में स्विक्रत किया गया है friends मैं फिट से कह रहा हूं अगर आपको हमारे questions का level अच्छा लग रहा है तो आप like कीजिए और अगर आपको कोई suggestions हैं आपके मन में तो आप comment box में जरूर देजिए आपको पता होगा हम आपके सभी comments का answer जरूर देते हैं next question who is the new CEO of the Central Board of Film Certification the correct answer is option for Kendriya Film Permanent Board यानी Central Board of Film Certification CBFC इसके नए CEO बनाए गए है रवेंद्र भाकर और CBFC के चेर्मेन है प्रसुन जोसी और CBFC का headquarters है मुंबई में Ministry of Culture celebrated संकल्प पर्व फ्रॉम विच डेट the correct answer is option 4 देखे इस तरह के question जरूर पूछे जाते हैं कि ये सपता किस तारीक से किस तारीक तक मनाया गया या ये महीना किस रूप में मनाया जा रहा है ठीक है तो संस्कृत मंत्रा लेने संकल्प पर्व ये 28 जून से 12 जुलाई 2020 तक मनाया है और ministry of culture किंगेंडर है यह प्रलात सिंग पटेल नेक्स्ट कोश्चन दि कंजूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 केम इंटू फोर्स फ्रॉम विच डे कोश्चन में पूझाएं उब्भोकता संदक्षन अधिनियम 2019 किस दिन से लाग हुआ है तो आंसर होगा 20 जुलाई 2020 से फ्रेंड्स अगर कंजूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 की बात करें तो इसने तीन दसक पुराना कंजूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 को रिप्लेस किया है ये question भी आ जाता है कि जो हाल ही में Consumer Protection Act 2019 है इसने किस Act को replace किया है तो चार option आ जाएंगे तो उनमें 1986 होगा एक किसी और सनका होगा तो पुछा जाता है कि कौन सा सही है तो answer होगा Consumer Protection Act 1986 और इस Act के तहट एक agency बनाई जाएगी जिसका नाम है Central Consumer Protection Authority यानी CCPA देखे गरहा कई बार ठग ले जाते हैं या फिर उनके साथ fraud हो जाता है तो उसी से जुड़ा ये Act पारित किया गया है इसमें क्या है कि अगर आपके साथ कोई भी fraud हुआ है तो जो विक्रेता है उसको 6 मंत की जेल या फिर एक लाग तक का fine लगेगा और अगर गरहा को किसी त ट्रिफर जाती है या और कुछ हो जाए तो कम से कम दस लाक रुपे का fine और साथ साल की ज़्यदा या फिर इसको बढ़ा कर आज इवन करावास भी किया जा सकता है नेक्स्ट कुस्ट्ट गवर्मेंट ओफ इंडिया साइंड 750 मिलियन यूस टोलर एक्रिमेंट फॉर इंटरप्राइजेस के इमर्जेंसी रिस्पॉंस प्रोग्राम के लिए 750 मिलियन डॉलर के समझोते पर हक्षताक्षर किये हैं फ्रेंड्स इन चारों बैंक्स के हैट्वाटर मैं आपको पहले कोश्चन में बता चुका हूँ चारों के बताये थे मैंने तो आप रिवाइस क क्लंबैंक बीहां इसे कोर्टर से संगाई यानि चाइना में एसें डेवलपमेंट बैंक का हैटकॉर्डर से मनीला इन फिलिपीन्स और एसें इंवेस्टमेंड बैंक हैटकॉर्टर सबीजिंग की चाइना अवद बिन हसन जमी वो पास्ट वे रिसेंटली वॉस एसोचियेटेड विद विच प्रोफेशन ती क्रेक्ट आंसर इस ओप्शन थ्री अवद बिन हसन जमी इनका हाली में इतन हो गया है यह एक काफी फेमस कार्टूनिस्ट थे रोस क्रिश्चन और सुकार रपॉंड़ा हैस बिन अपॉंटेड एस फर्स्ट वूमन प्राइम मिश्टर ऑफ इच कंट्री ती करेक्ट आंसर इस ओप्शन थ्री रोस क्रिश्चन और सुकार रपॉंड़ा यह गैबॉन की पहली मईला प्रदान मंद्री के रूप में न्यू सम्मान योजना फॉर वीवर्स ती करेक्ट आंसर इस ओप्शन थ्री करनाटक राज्य ने बुनकरों के लिए एक राहत योजना लौंच किये जिसका नाम है नेकरा सम्मान योजना और करनाटक के सीम है बीएस येदुरप्पा यहां के कवर्णर है वाजुबाई वाला और कैपिटल है बैंगलूरू अच्छा जो यह नेकरा सम्मान योजना है इसके तहार 2000 रुपे का फाइनेंशियल असिस्टेंट दिया जाएका गॉर्मेंट द्वारा जो वीवर्स हैं बुनकर हैं डिरेक्ट उनके खातों में हैं अगर करनाटक की बात करें तो एक गोवा महार जाफ तेलंगाना आंधरपर देश तमिल नाडू और केराल राज्ये के साथ अपना लेंड़ बोर्डर शेर करड़े और यह इक लोटा ऐसा उप्रचेट है जो अगवर्स साउथ इंडियन इस्टेट हैं उनके साथ लेंड़ बोरडर बनाता है बागी के चारो जो South Indian States हैं उनके साथ लिए अपना Land Border शेयर करता है Which Cricketer has been named the most valuable player for India in the 21st century by Wisden? The correct answer is option 4 भारत के रविंद्र जड़ेजा को Wisden द्वारा 21 सदी में भारत के सबसे मुल्यवान खिलाडी का नाम दिया गया है और अगर overall बात करें तो इस second number पर है क्योंकि first number पर है स्री लंका के बोलर मुथी या मुल्डी तरन ये तो अब रेटायर हो चुके हैं पहले खेला करते हैं स्री लंका के लिए What is India's rank in the Global Real Estate Transparency Index 2020? The correct answer is option 4 Westwick Real Estate पारदर्सिता सूचकांग 2020 में भारत की rank है 34 और इसमें पहली rank है United Kingdom यानी UK की Dare to Dream 2.0 is an innovative contest launched by which organization? The correct answer is option 3 Dare to Dream 2.0 ये जो एक innovative contest है इसको DRDO द्वारा लांच किया गया है DRDO का देखिए friends चोथी बार ये question आ रहा है इस पूरे वीडियो में तो आपको अब तक याद हो जाना चाहिए कि DRDO के chairman कोन है और ये कभी इसकी स्थापना की गई थी Headquarter है New Delhi और 1958 में DRDO को को स्थापित किया गया था DRDO के chairman है G. Satis Reddy माइकल मार्टीन हैज बिन इलेक्टेड एज न्यू टिशक प्राइम मिनिस्टर ओफ फिच कंट्री The correct answer is option 4 माइकल मार्टीन को Republic of Ireland का नया परदान मंत्री चुना गया है Friends देखिए मैंने यहाँ पर एक term include किया है आपको दीख भी रहोगा question में प्राइम मिनिस्टर के आगे जो लिखा है इसको बोलते है टीशक तो Ireland में प्राइम मिनिस्टर को टीशक नाम दिया जाता है तो यह आप याद रखना Republic of Ireland की जो capital है वह है Dublin Andres Duda has been re-elected as the president of which country The correct answer is option 1 Andres Duda को Poland के राष्टपती के रूप में फिर से चुना गया है Poland की capital है Warsaw और यहां की currency है Polish Chiloti तो friends यह सभी questions थे I hope आपको पसंद आये होंगे और अगर आपको अच्छे लगे हैं तो आप इस वीडियो को ज्यादा संख्या में शेयर कीजिए और मैं फिर से कह रहा हूँ अगर आपको कोई भी suggestion हो हमारे current aware से related तो आप comment box में provide कर सकते हैं और अगर आपको हमारा content अच्छा रखता है तो भी आप comment box में बता सकते हैं आपका क्या feedback है और इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा अगर आपको पसंद आई है आगे एक तो question हो रहे हैं वो भी देख लेते हैं Which state tourism board has launched a campaign इंतजार आपका on social media platforms to attract tourists to the tourist places of the state The correct answer is option 4 इस तरो के लिए परेटो को को आकरशित करने के लिए social media platforms पर इंतजार आपका यह अभियान शुरू किया है फ्रेंट्स देखें मध्यपरदेश भी तीसरी बार आ रहा है पूरी वीडियो में तो आपको अब तक यह पुरा डेटा याद हो जाना चाहिए आप रिवाइश करके देखिए मध्यपरदेश के CMC वरासिंग चोहान गवर्नर है अनंदी बैन पटेल जो की उत्तरपरदेश की भी गवर्नर है कैपिटल है भोपाल और मध्यपरदेश उत्तरपरदेश 36 गड़ महाराष्ट गुजराद और राजस्थान के साथ बोर्टर मनाता है बैंक नोट प्रेस यह देवास में है जो की है मध्यपरदेश में विच स्टेट इन इंडिया है लॉंच्ट रूपीज 1,369 क्रोड ओनलाइन कैस एड इनिशेटिव एट वन क्लिक फॉर MSME एंड टेक्स्टाइल इंडस्ट्रीज ती करेक्ट आंसर इस ओप्शन 3 भारत की गुजराद राज्य ने MSME और वस्त्र इद्योगों के लिए तेरा सो उनत्र करोड रूपे की ओनलाइन नकत सायता की एक सुरुवाद किये जिसका नाम है एट वन क्लिक यानि एक क्लिक पर गुजराथी कैपिटल है गांधी नगर यहां के CMA विजय रूपानी और गवर्णर है आचार्य देवरत नेम द फ़र्ष्ट सिटी इन दे नॉर्थ इस रीजन तो गेट आ मेन होल क्लिक रोबॉर्ट नेमड बंडिकूट तिक रेक्ट आंसर इस ओप्शन फॉर नौर्थिस्ट रीजन का पहला मैन होल क्रीनिंग रोबोर्ट जिसका नाम है बेंडी कूट यह गोवाहाटी में लॉंच किया गया है इससे पहले गुरुग्राम और कोईंब टूर में भी यह बेंडी कूट रोबट लॉंच किया जा च तो विच परपस ती करेक्ट आंसर इस ओप्शन वन माराष्ट सरकार द्वारा एक महा पॉर्टर लॉंच किया गया है जो की जॉप से रिलेटेड है जॉप सर्च की जा सकते हैं आपर फ्रेंड्स साथ में आप सभी करेंट अफेर्स फंडा को टेलिग्राम पर भी जोइन कर सकते हैं यहां पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करेंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं साथ ही डिसकर्शन ग्रूप में आप किसी भी कोश्चन का सोल्योशन पा सक रहे हैं तो आप जल्दी से इसको जोइन कर डीजिए टेलिग्राम पर सर्च हीजिए करंट अफेर्स फंडा और आपको यह मिल जाएगा इसको जोइन कर डीजिए आपका काफी अच्छा रिवीजन होगा इस चैनल पर दोस्ते हैं आपर करंट अफेर्स की प्रेलिस्ट दी थेंक यू गाइस